हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हो आप लोग? उम्मीद है बहुत अच्छे होंगे। डियर स्टूडेंट्स, जैसा कि आप सभी को पता है कि PNST एक्जाम 2024 अभी अभी संपन्न हुआ है। इसमें बहुत सारे बच्चों ने सफलता अर्जित की है। बहुत सारे बच्चे जो हैं अपनी असफलता को लेकर के निर्दाश मतलब निराश हैं, सॉरी निराश हैं। तो मैं आपको इन मतलब निराशा से दूर निकालने के लिए चार लाइन आपको कहना चाहूंगा। चार लाइन बहुत ध्यान से सुनिएगा ये चार लाइनों को कि ईश्वर का दिया हुआ कभी अल्प नहीं होता, जो टूट जाए वो संकल्प नहीं होता, जो टूट जाए वो संकल्प नहीं होता। हार को अपने लक्ष्य से दूर रखना मेरे दोस्त, हार को अपने लक्ष्य से दूर रखना मेरे दोस्त, क्योंकि जीत का कोई विकल्प नहीं होता, जीत का कोई विकल्प नहीं होता। एक बार फिर से सुनिएगा, मैंने आपसे कहा कि ईश्वर का दिया हुआ कभी अल्प नहीं होता, जो टूट जाए वो संकल्प नहीं होता। ठीक, हार को अपने लक्ष्य से दूर ही रखना मेरे दोस्त, क्योंकि जीत का कोई विकल्प नहीं होता। इसका मतलब यह हुआ बेटा कि ईश्वर ने आपके खाते में कुछ ना कुछ जरूर लिखा होगा, तो आप अपने संकल्प पर अड़े रहिए, आप अपने संकल्प पर अड़े रहिए, क्योंकि जीत आपको जरूर मिलेगी। जीत का संकल्प लेकर के डटे रहो। आज नहीं मिला, ठीक है ना, आज नहीं मिला तो कल मिलेगा, लेकिन हल जरूर मिलेगा, याद रखिएगा, हल जरूर मिलेगा। तो आइए शुरू करते हैं आज की बातें। मैं मनीष सर MCC classes से आपके लिए आज बहुत कुछ अच्छी चीजें लेकर के आया हूं। सबसे पहले मैं जो बच्चे जिनके नंबर कम आए हैं, जो निराश हैं, मैं उनसे कहना चाहूंगा बेटा निराशा से बाहर आओ और एक बार फिर से पूरी मेहनत के साथ फिर से लग जाओ। आपके जून या जुलाई में फिर से एग्जाम होंगे, उन एग्जाम्स की तैयारी के लिए आपको अभी से संकल्प लेना है और याद रखना वो संकल्प टूटना नहीं चाहिए। और अब इस बार हम जीत का परचम लहराएंगे। इस बार समस्या आप सभी बच्चों के साथ ये हुई कि एक महीने पहले अचानक से आपका सिलेबस चेंज कर दिया गया। जो आपका पसंदीदा सब्जेक्ट था बायोलॉजी, उसके 40 नंबर की जगह पे 20 नंबर कर दिए गए और उन 20 नंबरों पे जीके को डाल दिया गया और उस जीके ने सभी के दिमाग में क्या कर दिया, इस प्रकार से मतलब परेशानियों का समुंदर ले आया वो कि समझ में ही नहीं आ रहा था कि करें क्या। अचानक से सिलेबस चेंज हो जाना और एक महीने बाद एग्जाम होना और इसका सामना आप जैसे बच्चे करें तो इतना आसान नहीं है। आप में से बहुत सारे लोगों ने पहली बार एग्जाम दिया था, कुछ लोगों ने मतलब पहले भी एग्जाम दिया है, लेकिन मैं कहता हूं निराशा की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है ना। निराशा बिल्कुल आपके मन में आनी नहीं चाहिए। यदि निराश आप रहेंगे तो आप फिर जीतेंगे कैसे? क्योंकि मैंने बताया ना, जीत का कोई विकल्प नहीं है। जीत मतलब सिर्फ जीत ही हमें चाहिए। चलिए, तो मैं आपको यह बताने के लिए आया हूं कि हम अपना न्यू बैच जो है, जिसका नाम है लक्ष्य 2.0, हम अपना न्यू बैच जिसका नाम है लक्ष्य 2.0। इसको हम लॉन्च करने जा रहे हैं, ठीक है ना। इसकी क्लासें जो हैं अक्टूबर में स्टार्ट होने वाली हैं। जल्द से जल्द आप इस बैच में इनरोल हो जाइए, जल्द से जल्द आप इस बैच में इनरोल हो जाइए। इस बैच की खासियत क्या है, देखिए सबसे पहली बात, ये फ्रेश बैच है आपका, न्यू बैच है, इसका नाम है लक्ष्य 2.0। इस बैच में आपकी हर एक कमजोरी को क्या कर दिया जाएगा, दूर कर दिया जाएगा। इस बैच में आपकी हर एक कमजोरी को दूर कर दिया जाएगा। जो बच्चे केमिस्ट्री से डरते हैं, जो बच्चे बायोलॉजी में वीक हैं, जिन बच्चों को फिजिक्स नहीं बनती, इंग्लिश समझ में नहीं आती, जीके का पता नहीं है, तो याद रखिएगा इस बार, इस बार सबसे ज्यादा बच्चों को परेशान करने वाले जो सब्जेक्ट है ना, फिजिक्स और केमिस्ट्री और इंग्लिश, इसके अलावा जीके, इनको हम पानी पानी करने वाले हैं। इन सारे सब्जेक्टों को हम पानी पानी करने वाले हैं, ठीक है ना। और इनके लिए पूरी प्लानिंग हमारे द्वारा कर ली गई है और उस प्लानिंग के तहत जो काम किया जाएगा उसमें हम जीत का परचम जरूर लहराएँगे, हम जीत का परचम जरूर लहराएँगे। हमारा मार्गदर्शन और आपकी सफलता यदि ये दोनों मिल गए तो आप ये मान के चलिए कि आप जीरो से हीरो बन के लौटेंगे, ये पक्की बात है। जीरो से हीरो बन के लौटेंगे, ये पक्की बात है, ठीक। टीचिंग क्वालिटी हम जो आपको देंगे, टीचिंग क्वालिटी हमारे द्वारा जो आपको दी जाएगी ये नंबर वन क्वालिटी होगी, याद रखिएगा। टीचिंग क्वालिटी हमारे द्वारा जो आपको दी जाएगी नंबर वन क्वालिटी होगी, जिसमें केमिस्ट्री सुपीरियर होगी, फिजिक्स सुपीरियर होगी, इंग्लिश भी बिंदास बेहतरीन होगी, और जीके को हम इतना बेहतरीन मतलब पढ़ाने वाले हैं जो टीचर खुद जॉब में है, जिसने मतलब फाइट किया हुआ है बहुत सारे एग्जाम, तो हम कहेंगे उसी टीचर से हम आपको जीके जो है वो दिलवाने वाले हैं। केमिस्ट्री तो हमारी कोचिंग में जबरदस्त है ही, बायोलॉजी सुपीरियर है ही, इंग्लिश भी बहुत बढ़िया है, फिजिक्स में भी इस बार आपको बहुत जोरदार जोश के साथ पढ़ाया जाएगा, और जीके मैंने बताया आपको बहुत शानदार है, ठीक। बस आपको क्या करना है, आपको क्या करना होगा, ठीक है ना, आपको तीन चीजों का ध्यान रखना होगा। आपको एक साल के लिए गायब हो जाना है, अपने मोहल्ले वालों को भी नहीं देखना है, क्योंकि आपका ध्यान, आपका जो फोकस है वो केवल और केवल अपने लक्ष्य पर होगा, अपने लक्ष्य पर होगा। इसलिए हमने बैच का नाम रखा हुआ है लक्ष्य 2.0। इसके अलावा, इसके अलावा आपको क्या करना होगा, आपको डिसिप्लिन से पढ़ाई करनी होगी, बिल्कुल अनुशासन से पढ़ाई करनी होगी। कोई जन्मदिन, कोई शादी, कोई त्योहार नहीं, मुझे सिर्फ पढ़ना है, मुझे सिर्फ पढ़ना है और रिवीजन करना है, ठीक। अच्छा, इसके अलावा यहां पर तीसरी चीज है कंसिस्टेंसी।
तीसरी चीज है कंसिस्टेंसी। याद रखिएगा, ये कंसिस्टेंसी क्या बेटा? निरंतरता, कि लगातार हमें लगे रहना है। फोकस हमारा केवल एक होना चाहिए कि मुझे इस एग्जाम को निकालना, क्योंकि मैंने बताया ना जीत का कोई विकल्प नहीं है। ठीक, डिसिप्लिन, अनुशासन होना चाहिए पढ़ाई में, चाहे कुछ भी हो जाए, मुझे पढ़ना है, मुझे पढ़ना है, मुझे इस टाइम पे पढ़ना है, बस मुझे और कुछ नहीं देखना। ठीक है ना, कंसिस्टेंसी, निरंतरता हमारे पास होनी चाहिए। जो बच्चे, जो बच्चे असफल हुए हैं, जिनके नंबर कमाए हैं, एक बार अपने दिल पे हाथ रख के कह दो कि आपने दस महीने कड़ी मेहनत की है। आपने बेटा, ज्यादातर बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने केवल लास्ट महीने में कड़ी मेहनत की है, लास्ट महीने में कड़ी मेहनत की है। आपने पूरे दस महीने कड़ी मेहनत नहीं की। वो दस महीने याद रखना, ज्यादातर बच्चे क्या करते हैं, ज्यादातर बच्चे लास्ट के एक दो महीने में जब पेपर की डेट आ जाती है तब पढ़ना शुरू करते हैं। तो तुम ये बताओ ऐसे में कैसे बनेगा? बहुत सारे बच्चे कोचिंग करते हैं, मैं मानता हूं, ठीक, लेकिन घर में, घर में इन तीन चीजों पर नहीं रहता। बस वो कोचिंग जाते हैं, घर में फिर एक दो घंटे पढ़े और उसके बाद हो गया। ऐसा नहीं होता, ऐसा नहीं होता। कोचिंग जाने के बाद भी घर में कम से कम आठ घंटे पढ़ाई आपकी जरूरी होती है। कोचिंग जाने के बाद भी आप सिर्फ ये सोचते हैं कि कोचिंग जाएंगे हो गया हमारा काम, कोचिंग जाकर के हो गया, अब हम हमारी पढ़ाई खत्म, एक दो घंटे पढ़ लिए, एक दो घंटे सुबह पढ़ लिए, हो गया। ऐसा नहीं है, कम से कम आठ घंटे आपको पढ़ना होगा कोचिंग के अलावा। आपको अपना रिवीजन, रिवीजन, रिवीजन ये लगातार करना होगा। जब तक आप रिवीजन नहीं करेंगे, जब तक आप एनसीईआरटी को एक एक लाइन अच्छे से नहीं पढ़ेंगे, तब तक आपको सफलता कैसे मिलेगी बेटा? ठीक है ना। एक बार अपने दिल पे हाथ रख के कह दे कि सर दस महीने हमने बिल्कुल वैसे ही पढ़ा जैसा लास्ट महीने में पढ़ा था। मैं बता रहा हूं, आप खुद से कह देंगे कि जी सर हमसे गलती हुई है। तो मैं नए बच्चों से कहना चाहूंगा जिन्होंने अभी अपने लक्ष्य को निर्धारित किया है कि मुझे PNST निकालना है, जिनकी अभी एज हुई है, और मैं पुराने बच्चों से भी यह कहना चाहूंगा कि निराश मत हो, इस बार असफलता मिल गई क्योंकि एक महीने पहले आपका सिलेबस चेंज हुआ था। उस सिलेबस के हिसाब से, नए सिलेबस के हिसाब से तैयारी आपके लिए थोड़ी दिक्कत वाली थी, लेकिन इस बार हम ये गलती नहीं करेंगे। इस बार दस महीने में हम आपका कोर्स दो बार पलटाएंगे, बल्कि तीन बार पलटाएंगे। आप ये मान के चलिए। आपके पूरे कोर्स का रिवीजन का जब क्या जो जिम्मा है वो MCC classes और मनीष सर मतलब मैं स्वयं लेता हूं कि आपको किस तरीके से तैयारी कराई जाएगी। हम दूसरों जैसे नहीं हैं जो धोखाधड़ी करें, दिखाएंगे कुछ और और उसके बाद देंगे कुछ और। अभी बहुत सारे यूट्यूब पर विज्ञापन चल रहे हैं कि भाई हमारे इधर से इतने सिलेक्शन हुए, ऐसा हुआ वैसा हुआ। मैंने कल भी वीडियो में बताया था, इन धोखाधड़ी के चक्कर में अपने को नहीं आना है, ठीक है ना। अपने को इस धोखाधड़ी के चक्कर में नहीं आना है, क्योंकि ये धोखाधड़ी जो है, इसी के ऊपर आज अपना वीडियो जो है ये बेस्ड है कि जो धोखाधड़ी आपके साथ होती है, ठीक है ना, ऑनलाइन वाले बच्चों के साथ होती है, ठीक है ना, उसमें बच्चों का कोई दोष नहीं होता।
ठीक? जो चीज मैंने आपके लिए बोली वही चीज टीचरों को भी दिखनी चाहिए, उनका भी फोकस उन सारे बच्चों के ऊपर होना चाहिए। डिसिप्लिन से उनकी पढ़ाई होनी चाहिए, कंसिस्टेंसी निरंतरता होनी चाहिए, ठीक है ना। कभी कोई सब्जेक्ट लग रहा है, कभी कोई सब्जेक्ट नहीं लग रहा है। आप ये बताइए ऐसे में बच्चा कैसे सफल होगा? जैसे ये हाथ की पांच उंगलियां हैं, ठीक है ना, यदि एक भी उंगली यहां से अलग हो जाए तो सोचिए आपके हाथ का क्या हाल होगा, क्या आपका हाथ वो उपयोगी रहेगा? नहीं। बिल्कुल इसी तरह से आपके जो पांच सब्जेक्ट रखे गए हैं, बायोलॉजी, केमिस्ट्री, फिजिक्स, इंग्लिश और जीके, ये पांचों आपके दमदार होना चाहिए। और जब तक आपके ये पांचों सब्जेक्ट दमदार नहीं होंगे ना, आपके एवरेज या औसत नंबर जो है वो अच्छे नहीं आएंगे। ठीक, तो इसीलिए ठीक है ना, यूट्यूब की धोखाधड़ी से आप बचो, ठीक है ना, यूट्यूब की धोखाधड़ी से आप बचो। यदि आप बचोगे तभी आप सफलता अर्जित करोगे। एक बार आप MCC classes से जुड़ जाओ, एक बार आप हमसे जुड़ जाओ, ठीक, और उसके बाद हम जो कहते हैं दस महीने सिर्फ आप वैसा पढ़ लो, दस महीने आप वैसा पढ़ लो बस, ठीक है ना। और मैं बता रहा हूं कि आपका सिलेक्शन हो के रहेगा, हम आपको सिलेक्शन दिलवा के रहेंगे। लेकिन बात मैं फिर से कह रहा हूं, यह तभी संभव है जब आप पहले दिन से लेकर के आखिरी दिन तक एकदम कड़ी मेहनत करेंगे, ठीक है ना, पूरे टेस्ट देंगे, टेस्ट में अच्छे नंबर लाएंगे। ऐसा नहीं कि मैंने कह दिया और आपका सिलेक्शन हो गया, ऐसा नहीं है, ठीक है ना। आपको हमारे हिसाब से पढ़ना होगा, आपको सारे टेस्ट देने होंगे, टेस्ट में आपको अच्छे नंबर लाने होंगे, टीचर की बात को समझना होगा कि टीचर क्या कह रहा है। क्योंकि देखो, हमें 25 साल का अनुभव है पढ़ाने का, हमने बहुत सारे topper अभी तक दिए हुए हैं, ठीक, बहुत सारे topper दिए हुए हैं। हम केवल ज्ञान की बातें नहीं करते, ठीक है ना, हम लोगों को ज्ञानवान बनाते हैं। हमारे बच्चों का बेस इतना मजबूत होता है, भले बहुत सारे बच्चे असफल हो जाते हैं, लेकिन मैं एक बात बता दूं कि हमारे बच्चों का जो नॉलेज है, जो नोट्स हैं, वो इतने सुपीरियर होते हैं कि वो बच्चा किसी को भी पढ़ा सकता है। और ये हमारे बच्चे खुद ही जानते हैं कि हाँ सर, आप सही कह रहे हैं, इसमें किसी भी प्रकार की फेंका फांकी नहीं है, ठीक है ना। अभी जो रिजल्ट आया है, इसके बाद कुछ कोचिंगों ने मतलब इस तरीके से अपने आप को प्रेजेंट किया है, इस तरीके से कि उनके बराबर एमपी में कोई है ही नहीं, उनके बराबर एमपी में कोई है ही नहीं, कुछ इस तरीके से प्रेजेंट वो कर रहे हैं, लेकिन ये गलत है, ये गलत है, ठीक है ना। क्यों? क्योंकि एक महीने पहले सिलेबस आया, ठीक है ना, वो बच्चा कहां से पढ़ रहा है, कैसे पढ़ रहा है, क्या कर रहा है, ठीक है ना, आपने सीधे फोटो चिपका दी, बच्चा कहीं और का है, फोटो आपकी चिपका दी, आपके द्वारा मतलब चिपका दी गई, ये गलत है। और मैं इन चीजों में नहीं पड़ना चाहता, मैं केवल बच्चों को धोखाधड़ी से बचाना चाहता हूं, ठीक है ना, याद रखिएगा, मैं केवल बच्चों को धोखाधड़ी से बचाना चाहता हूं। और यदि आप बच गए तो आप सफल होगे, और यदि आप नहीं बचे, आप फंस गए, तो फिर वही बात है, जो मछली फंस गई वो फंस गई, उसके बाद आपकी सुनवाई नहीं होनी है, याद रखना, उसके बाद आपकी सुनवाई नहीं होनी। यदि आप अच्छी पढ़ाई चाहते हो, मैंने बताया ना सफलता के लिए तीन मंत्र हैं।
एक तो फोकस, दूसरा डिसिप्लिन, फोकस, डिसिप्लिन और साथ में कंसिस्टेंसी। और इन तीन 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 चीजों के साथ एक चीज और जरूरी है और वो है एक बेस्ट टीचिंग, एक बेहतरीन मार्गदर्शन। जब तक यह मार्गदर्शन आपके साथ नहीं होगा और जब तक उस मार्ग पर आप सही तरीके से नहीं चलोगे, तब तक आपको सफलता नहीं मिलेगी। ठीक, मैंने जो भी बात कही है, ठीक है ना, आप सोचना कि क्या आपको जो असफलता मिली है उसके पीछे का रीजन वही है? क्या एक महीने जो पहले सिलेबस आया अचानक से उसने दिक्कत पैदा कर दी? क्या हमने एक दो महीने पहले पढ़ाई की, इसी कारण से हमारे साथ ऐसा हुआ? क्या हमारे सारे सब्जेक्ट कंप्लीट हो चुके थे? क्या उनका रिवीजन हो चुका था? नहीं। तो बस यही तो बात है। जीके एक नया सब्जेक्ट था, आप उसको हटा दो, लेकिन बाकी 80 नंबर ऐसे थे जिनमें से 50-55 नंबर लाए जा सकते थे। आप देखिए कि 50 से इक्यावन नंबर तक की लिस्ट जाने वाली है, ठीक है ना। ऐसा भी हो सकता है कि लिस्ट थोड़ी और पीछे आ जाए 19-20, लेकिन 50 इक्यावन नंबर तक के बच्चों का तो सिलेक्शन होना ही होना है, उन्हें कोई नहीं रोक सकता। ओबीसी की रैंक की बात बात कर रहा हूं मैं, ठीक। तो सोचिए कि हम 80 नंबर में से 50 नंबर नहीं ला सकते थे, हमारी कहां कमी रह गई? ये चिंतन करने का काम है, ये मनन करने का काम है। और अब आपको क्या करना है? आपको अपनी उस निराशा से, अपनी उस कमी से उबरना है, बाहर आना है और एक नए योद्धा के रूप में, एक नए वॉरियर के रूप में आपको क्या करना है? आपको अपने आप को सामने लेके आना है कि पिछले बार नहीं निकाल पाया, कोई बात नहीं, इस बार छोड़ूंगा नहीं, इस बार छोड़ूंगी नहीं, इस बार मैं अपनी सरकारी सीट हासिल करके रहूंगी। जिन बच्चों के नंबर कम आए हैं, कुछ बच्चे सोच रहे हैं कि प्राइवेट कॉलेजों में जाएंगे, जो नहीं निकाल सकता, जिसकी उम्मीद ही नहीं है और जिसके पास मतलब वो पैसे से अच्छा है, तो वो ले सकता है प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन। लेकिन जिन बच्चों की मतलब स्थिति नहीं है, आप सोचिए एक सवा लाख रुपए उनकी फीस होगी, इसके बाद फिर आपका रहने खाने पीने का, ठीक है ना, लगभग डेढ़ लाख रुपए साल का आपका खर्च होगा। तो ऐसी स्थिति में क्या होगा? ऐसी स्थिति में घर वाले की यदि पारिवारिक स्थिति अच्छी नहीं तो आप कैसे सोच सकते हैं प्राइवेट कॉलेज के लिए? तो जिनकी पारिवारिक स्थिति अच्छी नहीं है वो फिर से अपना एक लक्ष्य निर्धारित करें और अपने लक्ष्य को निर्धारित करके लक्ष्य 2.0 को पकड़ लें। बस आपको सिर्फ एक काम करना है कि लक्ष्य 2.0 को पकड़ लेना, बस हो गया। मैं गारंटी लेता हूं कि यदि आपने साल भर हमारी बात को माना, आपने साल भर टेस्ट में अच्छे नंबर लाए, ठीक है ना, तो आप ये मान के चलिए कि आपके सिलेक्शन को कोई नहीं रोक सकता। आप ये लिख के रख लीजिए, आपके सिलेक्शन को कोई नहीं रोक सकता, क्योंकि इस बार हमारी प्लानिंग इतनी जबरदस्त है, इतनी जबरदस्त है कि हमने सोच के रखा है कि एमपी में अब अपनी कोचिंग का जो परचम है, ठीक है ना, वो लहरेगा। जिले में तो है ही, लेकिन एमपी में अपनी कोचिंग का जो परचम है वो लहरेगा। पह, पहले भी कई बार अपनी कोचिंग से बच्चे बहुत अच्छी रैंक लाए हैं, इस बार भी बहुत अच्छी रैंक लाए हैं अपने बच्चे, ठीक है ना, याद रखिएगा।
बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने अच्छी रैंक लाई हुई है, लेकिन हम शो ऑफ नहीं करेंगे, ठीक है ना। हम जब सिलेक्शन हो जाएगा तो सारे बच्चों की फोटो, उनका रैंक आपके सामने लेके आएँगे। अभी हम शो ऑफ नहीं करेंगे, क्योंकि हमने बच्चों को खरीदा नहीं है, हमने बच्चों को खरीदा नहीं है। ये बच्चे जो हैं ये हमारी खुद की मेहनत वाले बच्चे हैं जिन्हें हमने पकाया, ठीक है ना, और जिन्होंने कड़ी मेहनत की और आज वो अच्छे नंबर लेकर के आए। कुछ बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने बारहवीं के बाद डायरेक्ट एग्जाम को क्रैक कर लिया भाई, बारहवीं की परीक्षा दी है और उसके बाद एग्जाम क्रैक कर लिया, ठीक है ना। अब इससे अच्छी बात क्या हो सकती है कि एक बारहवीं पढ़ा हुआ बच्चा जो है, ठीक है ना, जिसको ज्यादा आइडिया नहीं था, छह महीने सात महीने पढ़ने के बाद वो बच्चा सीधे सिलेक्ट हो गया, ठीक। तो आपके लिए हम लक्ष्य 2.0 एक बेहतरीन बैच लेकर के आए हैं। इस बैच की खास बात यह है कि इस बैच की जो वैलिडिटी है वो पूरे 12 महीने की है, पूरे 12 महीने की वैलिडिटी। ठीक, ध्यान से सुनिएगा, 12 महीने की वैलिडिटी। इसमें आपको डेली 5 घंटे की लाइव क्लास मिलेगी, 5 घंटे की लाइव क्लास आपको मिलने जा रही है, ठीक, याद रखिएगा। इसके साथ पूरी टेस्ट सीरीज और लाइव टेस्ट और जो भी होता है, जो भी एक अच्छे कोर्स के लिए चाहिए, इसमें सारी चीजें उपलब्ध हैं। इसके अलावा मैं आपको बता दूँ कि इस कोर्स का जो प्राइस है, इस कोर्स का जो प्राइस है वो दो हजार एक सौ निन्यानवे रुपए रखा गया है, दो हजार एक सौ निन्यानवे रुपए रखा गया है, ठीक। लेकिन अभी नवरात्रि ऑफर चालू होने वाला है, अभी नवरात्रि ऑफर चालू होने वाला है और इस नवरात्रि ऑफर में ये जो कोर्स है ये आपको मात्र पंद्रह सौ निन्यानवे रुपए में मिल जाएगा। ये आपको मात्र पंद्रह सौ निन्यानवे रुपए में मिल जाएगा। अभी दो हजार एक सौ निन्यानवे रुपए का इसका प्राइस है। नवरात्रि बस आने वाली है और पूरी नवरात्रि में ये जो कोर्स है आपको पंद्रह सौ निन्यानवे रुपए में मिल रहा है, ठीक है ना। तो याद रखिएगा, इतने सस्ते में आपको अच्छा कोर्स पांच घंटे की लाइव क्लास के साथ कोई देने वाला नहीं है। मुझे मालूम है बहुत सारे लोग कम कीमत में भी कोर्स बेच रहे हैं, लेकिन याद रखना जो चीज मार्केट में सस्ती मिलती है ना वो कैसी होती है सब जानते हैं, और जो ब्रांडेड होती है ना वो थोड़ी महंगी होती है। तो बस ये मान के चलिए कि आपको यहां से ब्रांडेड पढ़ाई मिलने वाली है। जो फ्रेशर बच्चे हैं वो भी इस कोर्स को जरूर ज्वाइन करें। और मैं आपसे ये कहूंगा कि पहले आप डेमो लें, पहले आप डेमो लें। यदि आपको डेमो लेना है आप मुझे कॉल करें, मेरे नंबर पे नंबर लिखा हुआ है कि सर हम पहले डेमो लेंगे। पहले आप डेमो लें, डेमो लेने के बाद ही आप कोर्स को ज्वाइन करें। पूरी ट्रिक के साथ आपको सारी पढ़ाई जो है वो कराई जाएगी, जिसमें आपको मजे आ जाएंगे, ठीक, याद रखिएगा। तो अभी नवरात्रि ऑफर चल रहा है, तो बिल्कुल आपको यहां पर देर नहीं करनी है, इस ऑफर का लाभ उठाना है। मात्र पंद्रह सौ रुपए में यह कोर्स आपको जो है ये मिल रहा है, ठीक है ना। हमें इसका लाभ उठाना है, हमें अपने लक्ष्य को निर्धारित करना है, अगले सत्र में हमें अपनी सीट लेनी है, ठीक है ना। और मैंने बताया कड़ी मेहनत करनी है, अच्छे अच्छे मार्गदर्शन मैं आपको समय समय पर देता रहूंगा। जो तीन बातें मैंने बताई हैं वो आपको हमेशा ध्यान रखना है, फोकस, डिसिप्लिन, कंसिस्टेंसी और एक बेहतरीन टीचिंग। यदि ये चारों चीज मिल जाएं तो इसके बाद सीधे आपको क्या मिलने वाली है, सफलता मिलने वाली है। बस आपको सीधे सफलता मिलने वाली है। तो इसलिए बेटा निराश नहीं होना है, ठीक है ना। और जाते जाते मैं अपनी उन लाइनों को फिर से दोहराना चाहूंगा, क्योंकि वो बहुत जोश भरी लाइनें हैं और मुझे आपको सुनाने में, ठीक है ना, बहुत अच्छा लग रहा है, क्योंकि जो बच्चे निराश हैं वो इन लाइनों से अपने अंदर के जोश को फिर से वापस ला सकते हैं। ध्यान से सुनिए कि ईश्वर का दिया हुआ कभी अल्प नहीं होता, जो टूट जाए वो संकल्प नहीं होता। हार को अपने लक्ष्य से हमेशा दूर रखना मेरे दोस्त, क्योंकि जीत का कोई विकल्प नहीं होता। ठीक है, तो मिलते हैं अगले वीडियो में। आप किसी भी प्रकार की धोखाधड़ी से बचें, ठीक है ना, डेमो लें और उसके बाद फिर कोर्स को ज्वाइन करें, ठीक है ना। तो नमस्कार, फिर हम मिलते हैं अगले वीडियो में, ठीक है ना, एक अच्छी जानकारी के साथ। काउंसलिंग अभी आपके अक्टूबर माह में होने वाली है, जिसके बारे में आपको जानकारी दी जाएगी, क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगेंगे उसी समय आपको सारी जानकारी जो है वो दे दी जाएगी, आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट कंप्लीट करके रखने हैं। ठीक है, चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।